तेरे की भ्रांतियां सबार्ट तमस्कार आप सभी का स्वागा तिकनॉमी तुडे में मैं हूं मुकुल शर्मा तिकनॉमी तुडे में आपको हम बताएंगे कारोबार जगत में क्या कुछ खास चल रहा है और इसके साथ आने वाले जो दिन है उनमें इस तरीके से जो भारतिय अर्थोरस्ता है और मस्बूत होती नजर आएगी और खास्ताओं से आज हम चर्चा भी करेंगे इसी को लेकर के कैसे जो भारतिय अर्थोरस्ता है लगतार मस्बूत होती जा रही है लेकिन आईए सबसे पहले नजर डालते हैं टॉप लाइन्स पर सरकार अंतराश्य फर्जी कॉल से देश में होने वाली थागी के मामले को लेकर सक्त सरकार अंतराश्य फर्जी कॉल पर प्रतिमन लगाने का दियाने देश यूजर्स को मिली साइबर अपराद और वित्य धोका धरी से राहत वितवर्श दोजार चौबिस और पच्चिस में अर्थवस्ता के शांदार प्रदेशन के साथ ही विनिर्मान और सेवाशेत में लगातार बपानी हुई है तेज़ी मई महिने में 14 साल में सबसे अधिक कद्दार चुगा कंपोसिट पीमाई बढ़कर एक्सरदशनल साथ पर पहुंचा भारत की दो फिंटेक कमप्टियों ने साल 2018 से चले आ रहे विवाद को कोट के बाहर आपस में मिल कर सुलजाया भारत पे ग्रूप और फोन पे ग्रूप ने पे प्रत्या को लेकर ट्रेडमार्क का दावा नहीं करने का किया फैसला दोनों कमप्टियों ने ट्रेडमार्क रजिस्ट्री में एक दूसरे के खिलाफ सभी विरोधों को वापस लेने का भी किया फैसला और सप्ता के पहले कारोबारे दिन आज बढ़त के साथ खुले भारते शेयर बासार पिछले सप्ता के आखरी कारोबारे दिन लाल निशान के साथ बंद हुए थे सेंसेक्स और निफ्टी तो आज की टॉप लाइन साथ में जानी किस तरीके से लगातार अगर बात की जाए फेक कॉल्स को लेकर उस पर सरकार ने सकती अब बढ़ती है कंपोजिट पीमाई की अगर बात की जाए इसमें इजाफा देखा गया और साथ साथ कैसे जो दो कंपनिया है उन्हों की बीच का जुदवाद है अब सलस्ता हुआ नजर आ रहा है वहाँ सबसे पहले अगर हम बात करते हैं देश में तीसी से बढ़ते अंतराश्टिये फ़र्जी कॉल से ठगी के मामलों को लेकर तो यहाँ सरकार सक्त हो चली है सरकार ने दूर संचार सेवा प्रदाताओं को अंतराश्टिये फ़र्जी फोन कॉल रोकने के निरदेश दिये हैं संचार मंतराले ने एक विग्यप्ती में कहा है कि जालसाज भारते नागरिकों को भारतिये मुबाइल फोन नंबर दिखा कर अंतराश्टिये फ़र्जी कॉल कर रहे हैं मंतराले ने कहा कि अब दूर संचार सेवा प्रदाता को ऐसी अंतराश्टिये फ़र्जी कॉल को ब्लॉक करने के निरदेश जारी किये गए हैं हालकि दूर संचार विभागने टेलिकॉम यूजर्स की सुरक्षा के लिए संचार साथी पोटल सही कई पहल की हुई है लेकिन इन प्रियासों के बावजूद अभी भी कुछ दो के बाज ऐसे हो सकते हैं जो अन्य तरीकों से ठगी करने में सफल हो जाएं ऐसी कॉल के लिए यूजर्स चक्षू पर फ्रॉड कम्यूकेशन की रिपोर्ट कर सकते हैं तो साइबर अपराज जो है धुकलरी जो होती उस पर अगाम लगाने के लिए उस पर नकेल कसने के लिए सरकानी निर्देश दिया है और वहीं केंद्री राज्य मंत्री राजीर चनशेखा ने सुशल मीडिया साइट एक्स पर जानकारी देते हुए बताया कि केंद सरकार ने केरल सरकार को आर्थिक संकट के समय में धन उधार लेने की अनुमत दे दी है भार सरकार ने राज्य सरकार को दिसंबर दोहजार चौबिस तक 21,253 करों रुपे तक की उधारी को मंजूरी दी है उन्होंने कहा कि केरल के सि-म पिनराई विजेनन केरल के लुगों के कल्यान के लिए बिना किसी रिसाः और वर्श्ट चार के धन का उचट उपयोग करें राजीर चनशेखर ने एक्स पर लिखा कि ECM पिनाराई विजय अनर महिनों से संखर्ष कर रहे हैं केसार टीसी करमचारियों सहित सरकारी करमचारियों के वेतन और पेंशन का भुकतान तटिय संखरक्षन और मिनी हाबर पर यूचना का अनिश्बादन और मौझूदा सीपियो भरती प्रक्रिया को पूरा करने का काम करें और आई अब रुक करेते हैं बाजार की तरफ भी जी हाँ बाजार जो है उसमें क्यास्ति नजर आ रही है सबसे पहले अगर बात की जाए गिफ्ट निफ्टी की तो आप देख सकते हैं सहती संको की जो बढ़हत है वो नजर आ रही है जिसके बाद ये 23,800.50 पर कारुबार करता नजर आया हरा निशान नजर आ रहा है वहीं अगर सेंसेक्स ओपनिंग की बात करें तो 212.4 शेंको की तेजी जिसके बाद ये 75,622.8 शेंको पर आज सुभा जो कारुबार है उसकी शुरुआत हुई है लगातार हम देख रहे हैं किस तरीके से सेंसेक्स जो है और नएक इतिमान पर पहुंच रहा है और वहीं 50-50 की अगर बात करें तो यहां भी 70 से अधिक अंको की तेजी जिसके बाद ये 23,27 वर कारुबार करता नजर आया तो कहीं न कहीं एक तेजी जो है वो बासार में बनी हो है और इस दोरान जो टॉप गेनर्स रहे जहां हरे निशान के साथ कारुबार होता हुआ नजर आया इसके साथ ही टॉप लॉसर्स की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं अरानी एंटरप्राइस ओएंजी सी आईशर मौट विप्रो और कोल इंडिया ये आज के टॉप लॉसर्स हैं जहां पे लाल निशान के साथ लाल कारुबार होता नजर आ रहा है और आईए अब आखे बढ़ेंगे बात करेंगे ग्लोबल मार्किट को लिए कर भी सबसे पहले यूस मार्किट के इस्तती जान लेते हैं डॉजाओंस फीचर में आप देख सकते हैं ये क्यावन अंकों की जो घिरावत है वो नजर आ रही है जबकि S&P 500 और नेस्टेक में हम तेजी देख पा रहे हैं नेस्टेक में 184 अंकों की जो तेजी है वो देखी जा सकती है तो यूस मार्किट का हल आपने जाना बात करते हैं एशन मार्किट की तो आप देख सकते हैं निकाई 25 की अगर बात की जाए हैंग सेंग और कॉस्पी तीनों में ही ह कारोबार निशान जो है वो नजार आ रहा है यानि बढ़त के साथ जो कारोबार है वो होता देखा जा सकता है एशन मार्केट में और अगर हम बात करें तो यहां आप देख सकते हैं 82 दशनलाव दोन और डॉलर पती बैरल जो भाव है ब्रेंट कूर का दर्ज किया गया और यहां शुन्य दशनलाव एक साथ की जो फीज ती तेज़ ए है वो फिलाल हम देख पा रहे हैं तो जाना आपने कारोबार जोकत में 22 किस्तती क्या बनी होई है फिलाल हम यहार उक्रेंग छोटे से ब्रेक के लिए जल्द हासर हो किसानों को जारी रहेगी 6000 रुपे की सम्मान निधी यह है मोदी की गारंटी कि लिएक भाल मोदी सरे काई सब्स्रेस क्याकर के सुछ कहिता है कुरियोसिटी एक थी ते सम आप टैसे लिए टू आद के सम टेैसे प्रमान निधी तोड़ को तो प्यूश сцен सियर्ट, क्राफ्ट फॉर दे क्यूरियस अगर तुम्हारा ट्रेट एक्सचेंज पर एक्जेक्यूट नहीं हुआ या फिर कोई गैरंटी डिटर्न्स वाली स्कीन है तो ये आई पी एफ आपकी मदद नहीं कर सकता है और अगर आपका ब्रोकर ही डिफॉर्टर बन जाए तो तो फिर आई पी एफ आपको कॉम्पेंसेशन दिला सकता है कहां से सिखत एन एस ए की साइट पर किसान के खाते में सीधे 6,000 मोदी की गैरंटी फिर एक बार मोदी सरकार कमल का बटन दबाएं भाजपा को जिताएं तो ब्रेके बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागाट कॉम्पें टुडे में और आई अब बात करते हैं आज के फोकस की भारती अर्थवरस्ता के अगर हम बात करें तो इलगातार मस्बूत सती में बनी हुई है वितवर्ष दोजार चौबिस और पच्चिस मेर थवरस्ता के शांदार प्रदशन के साथ ही विनिर्मान और सेवाज शेत्रों में लगातार चौतिसवे महिने में तेजी आई है मई महिने में कंपोजेट प्यमाई बढ़कर एकसर दशनल साथ पर पहुँच गया जो की 14 साल में सबसे उंचा आंग्रा है विनिर्मान शेत्र में मेकिन इंडिया का काफी असर हुआ है इसकी बानगी हाल ही में जारी कंपोजेट प्यमाई यानि परचेजिंग मेंड़र इंडेक्स में भी देखने को मिली है मई महिने में कंपोजेट प्यमाई बढ़कर 61.7 पर पहुँच गया देश में मांग को मिली गती खास कर सेवा शेत्र में तेजी आने से ऐसा हुआ है HSBC की ओर से जारी ताजा सर्वे के मुताबित भारत के विनिर्माण और सेवा शेत्रों में लगातार 34 महिने में तेजी आई है जो पिछले 14 साल की तीसरी सबसे मस्बूत रिडिंग है PMI मस्बूत बने रहने के कारण निजी शेत्र में नौक्रियों का स्रजन हुआ है बढ़ी है बैकलॉग बढ़ने के कारण अतरिक्त करमचारियों को लेने के अलावा भारतिये विनिर्माताओं ने उत्पादन प्रक्रिया में इस्तिमाल के लिए अतरिक्त सामक्री के खरेदारी भी की है दुनिया में तेजी से बढ़ती अर्थ्ववस्था के लिए प्यमाई में बढ़ातरी होना एकोनोमी के सेंटिमेंट के बारे में बताता है सरल शब्दों में कहें तो प्यमाई जरिया है विनिर्मान शित में रोजगार नए ओडर्स बिस्नेस एक्टिविटी को मापने का साथी देश में मेंगाई पनियंत्रन और राजनित के स्थरता के चलते भी अर्थ्ववस्था को सहारा मिल रहा है ब्यूरो रिपोर्ट डेडी न्यूज अर्थ शास्ति आपका बहुत बहुत स्वागल सचीन जी सबसे पहले आपसी जाना चाहेंगे जब हम आमनाग्रिकों की जब हम बात करते हैं कैसे वो इस पीमाई को समझ सकते हैं क्योंकि जो जिस तरीके से इसके पैरामीटर्स होते हैं खासा और से निजी शेत की जब हम ब जिस उचाल के भी चर्चा कर रहे थे वो सामने निकल करके आता है जैसा आपकी रिपोर्ट में बिल्कुल सही का आगया मैनिफेक्चरिंग के चेतर में सर्विसेस के चेतर में जो भारत की तेजी से प्रगति हुई है उसका ही इंडेक्स या HSBC की रिपोर्ट ने सामने लाक है और वो उचाल जिसकी चर्चा आपने की मुझे लगता है उसको अगर तीन बिल्दों की जर्ष्टी से अगर हम देखें तो आते सोचित होगा सबसे पहला जो हमने सर्विसेस सेक्टर का एक्सपोर्ट बढ़ते हुए देखा है आपको धैने होगा कि अभी पिछले की और आज हमारा टारगेट है 2030 के लिए वो वन ट्रिलियन है अभी 800 बिलियन तक अंदाज लगा के टिया रही है कि हम 2029 में ही वो 800 बिलियन हासल कर सकते हैं तो यह जो पिश्वास है इसका मुखली दूसरा बड़ा परिणाम जो हमने नॉलेज बेस एकॉनमी है उसमें लग हमारे ग्लोबल कैपेबिलिटी सेंटर जी सी सी थे जिस 600 शाड़ी 600 थे और अब वो बढ़कर के 1500 का भी आंकड़ा पार कर गए है और इनका खुद का टर्नोवर 46 मिलियन डॉलर है तो अगर हम समझे साधरन गश्टी से कि भई PMI में किन छेत्रों में विकास हो रहा है तो आ आज आप देखिए अब सारे ट्रावल्स बिल्कुल पैक चल रहे हैं अगर आप इंशॉरेंस के प्लांस देखें अगर आप फाइनेंस सेक्टर में बौरोइंस देखें तो इक टेजी से उसमें जाफा हुआ है तो जो सर्विसेस सेक्टर है वो हमारे एकॉनमी का एक मेजर इंजिन लगातार बना हुआ है उसके सहथ जो हमने मैनिसाक्टरिंग से जोडने का प्रयास किया प्रयास किया आज उसको भी पूरी तरह से सामने लेकर किया है जी बिल्कुल सचिंजी और इसमें जब हम योगदान की बात करते हैं मेकर इंडिया की बात की जाए या इस तर कि देखें हमने समय रहते ही यह सारी सुविधाएं नागरिकों को भी और उद्यों को भी देने का प्रयास किया पीलाइए स्कीव एक है और जैसा आपकी ने बिल्कुल सहाई कहा कि सही राजनेतिक निर्ट्वतों की निरन तरका के चलते हुए यह निरने पिछले 10 वर्षो में जो हुए उसी का ये परणाम आज हम देख रहे हैं कि नस्रेफ सर्विसेस सेक्टर जो हमारे एक बड़ा इंजिन पहले से बना हुआ था मैनुफेक्टरिंग आया है और पी एलाई उसके साथ जोड़ी हुई है अब एक और मुपल जी जो नया ट्रेंड हम देख रहे हैं उसमें सर्विसेस और मैनुफेक्टरिंग का कन्वर्जेंस है अब ये अलग-अलग सेक्टर इसी जमाने में हुआ करते थे अब हम देखते हैं कि जो गोबी के अफिवरिटी सेंटर कई मल्टिनेशनल कंपनीज ने भारत में खोले हैं वो सब अब मिलके कहीं न कहीं मैनुफेक्टरिंग के साथ भी जोड़ रहा है तो ये जो कन्वर्जेंस हो रहा है ये एकॉनोमी को और हमारे जीडीपी के एक्स्पांशन को तेजी से आगे बढ़ा रहा है हम देखते हैं कि सर्विसेस सेक्टर की इससेदारी जो करीब 9.7% दोहजार तेईस में थी आपक सकते हैं जो कंपोसेट PMI है वो जिस तरीके से बढ़ता नजर आ रहा है लेकिन इसमें खास और से जब हम रोजगार की बात करते हैं क्योंकि देश में हमने देखा स्टाट अप कल्चर जो है वो भी डेवलप होता नजर आया और उसके साथ साथ जब अथरिक्त रोजगार क हमने बात की पहले एक लक्षा हम रखे थे कितना रोजगार शायद हमें जरुद पड़ेगी लेकिन जो मांग ये निकली है डिमांड जो जनरेट हुई है और ज़्यादा इंप्लॉइमेंट को लेकर उसको कैसे आप देख पा रहे हैं लेकिन इंप्लॉइमेंट का एक बड़ा पैटर्न है वो बहुत ही बड़ा विशे भी है बातचीत करने के लिए लेकिन चुकि अभी समय कम है तो अगर सिर्फ में छोटी एक बात कहूं कि इस ग्लोबल कैपिबिलिटी सेंटर की मैं बात कर रहा था सर्विसे सेक्टर के एक है जो स्टार्टप्स के साथ जुड़ा हुआ है वो सर्विसे सेक्टर में एक मातोपून गुमिताने पार है और यह सारे नौलेज इंटेंसिव सेक्टर है तो जो प्रधान मंत्री ने बार बार इसकिल डवलप्मेंट करने की बात करी जो हमने इसकिल इंडिया की बात करी जो डिजिटल इंडिया की बात करी ये उसी के परिणाम स्वरूब आज हम देख रहे हैं कि जितने वर्ल की रिसर्च एंड डवलप्मेंट के सेंटर्स हैं, शोद के जो केंद्र हैं, वो भारत में आए हैं और ये अपने आप में नसरिफ मल्टिनेशनल कंपनीज का भारत की अर्थिवस्ता में विश्वास है, बलकि हमारा जो टेलेंट है, वो अब अमेरिका या आउस्टेलिया फागने के अफशक्ता भी नहीं है, उन्जे यही पर वोही सुविधाय मिल रही हैं, इस अफ लिविंग के चलते हुए, जिन मैट्रोस का, जिन स्मार्ट सिटीज का ड अर्थिवस्ता के लिहाज से इस तरह का जो बदलाव है, वो कितना सकारात्मक हम देख सकते हैं, क्योंकि जो कंपोजिट PMI है, उसको जाहित और पर एक सेंटिमेंट बताता है हमारी एकनॉमी को लेके, और अब जो पूरा विश्व है, वो भी देख रहा है कि कैसे टेजी स अर्थिवस्ता जो है लगातार आगे बढ़ रही है? है, अगर आप देखें, पिछले महिने ही गोल्डमेंट सेक्स ने अपनी रिपोर्ट सर्विसे सेक्टिक जो पर जारी की थी, और आपको याद होगा, उसमें भी अमूनन ऐसे ही आखड़े सामने आये थे, तो यह सिफ एक महिने पहले आप गोल्डमेंट सेक्स की रिपोर् बड़ा वर्ट अंतराश्टी एस्तर पर इस दिशा में भारत के इस परयास को ना सिर्फ सकारातमन दश्टी से देख रहा है, बलकि इंव्रेस्मेंट की दश्टी से एक महतुपूर्ण डेस्टिनेशन के रूप में भारत उभर रहा है। और उसी का परिणाम क्या हम ये बान सकते हैं अब जो हमारे सामने आरे लगातार जो अलगलग नतीजे आ रहे हैं। अबिट में लेकर के आए, जिनके पास बैंक के खाते नहीं थे, उनको बैंक के खाते उपलब्ड कराए गए। और ये आकड़ा सिर्फ हमारे कहने से नहीं है। अगर आप देखेंगे युनाइट नेशन्स की रिपोर्ट भारत अकेला ऐसा देश विश्व में उभर के आया है। जिसने मल्टी डैमेशनल पावर्टी में से चार सो मिलियन से जादा लोगों को बाहर निकला है। ये संख्या अपने आप में अत्यनत मातोपून है और ये इंडिकेट करती है कि अर्ट विश्व था के टेक आफ के लिए जादा से जादा लोगों की सहभाविता हमें मिल रही है। जो हमरे साथ जुड़े हुए हैं और फिर आप देखिए चाहे वो knowledge का सेक्टर हो चाहे manufacturing का सेक्टर हो इवन agriculture का सेक्टर हो यानि हर एक शेत्ष से हम कह सकते हैं जो सकारात्मात परिणाम है सेचन जी वो हमें मिल रहे हैं और उमिर यही कि जो तेजी है और और तेज होती न नहीं खबरों पर फटाफट अंदास में Logistics Company अदानी Ports and Special Economic Zone Limited ने भारत के सबसे प्रमुक बंदरगा मुद्रा पोर्ट पर रविवार को सबसे बड़े कंटेनर जहाज का स्वागत कर एक और रिकॉर्ड बनाया है जहाज MSC अना को 26 मई को मुद्रा पोर्ट पर डॉक किया गया जो बंदरगा और देश के समुद्रे उद्योग दोनों के लिए महत्पून मील का पत्थर साबित होगा MSC अना एक प्रभाव शाली जहाज है जिसकी कुल लंबाई लगभख 399.9 मीटर है और ये चार फुटबॉल मैदान के बराबर है इसकी शम्ता 19,200 T.E.U है ये किसी भारतिय बंदरगा पर जानी की शम्ता के हिसाब से अब तक का सबसे बड़ा कंटेनर जहाज है मध्यप्रदेश के विजयपूर में गेल इंडिया लिमिटर का पहला ग्रीन हाइडोजन प्लांट चालू हो गया है जो देश की सबसे बड़ी नेच्रल गैस, ट्रांस्मिशन और डिस्ट्रिबूशन फर्म के लिए नई और वेकलपी उर्जा में एक बड़ा कदम है ये प 2030 तक देश के लिए 5 मिलियं टन वाश्र ग्रीन हाइडोजन उत्पादन शमता का लक्ष रखा है शेयर बाजारों ने जनवरी मार्च दिमाही में सुची बददा अनिवारतों को पूरा नहीं करने पर इंडियन ओयल, हिंदुस्तान पेट्रोलियम, भारत पेट्रोलियम, ONGC All India Limited और मेंगलूरू रिफाइनरी एंड पेट्रो केमिकल्स पर गुल मिलाकर 34 लाक रुपे का जुर्माना लगाया है ये जुर्माना इन पर 31 मार्च दोहजार चौबिस तक अपने देशक मंडल में जरूरी संख्या में सुतंत्र निदेशकों या महिलान देशकों की न्युक्ती नहीं करने के लिए लगाया गया है तो जाना आपने कारोबार जगत में क्या कुछ खास फिलहाल आज के लिए नौ में टोड़े में बस इतना हैं लिकिन देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए डिडी न्यूस मुझे दीज़े अनुमती नमस्कार झाल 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 झाल